Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा छः की गणित, उसका पहला लेसन जिसका नाम है प्राकृतिक संख्याएं। अभ्यास ए एक ए, उसके तीन प्रश्न हो चुके थे पार्ट ए में, जिसकी वीडियो आपको मिल जाएगी इसी चैनल पर। और यहाँ पर हम उसमें तीन प्रश्न हम पढ़ चुके हैं, ये चौथे प्रश्न से हम लगाएंगे यहाँ पर। तो देखिए चौथा प्रश्न क्या है, एक दो तीन से बनने वाली तीन अंकों की सभी संख्याएं लिखिए जबकि अंकों की पुनरावृत्ति ना हो। यानी कि इन अंकों से हमें आ, तीन अंकों की संख्याएं बनानी है और अंक पुनरावृत्ति नहीं होना चाहिए, यानी कि ये अंक डबल बार ना आ जाए। तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। प्रश्न नंबर चार उत्तर। तो कौन कौन से अंक हैं यहाँ पर, एक दो तीन। तो इससे कौन कौन सी संख्या बन सकती है, एक तो बन जाएगी एक सौ तेईस, दो सौ तेरह, एक सौ इकतीस, सॉरी यहाँ पर बन जाएगी एक सौ बत्तीस, तीन सौ बारह और इसके बाद बनेगी तीन सौ इक्कीस। इसके बाद अगला प्रश्न क्या है, जीरो तीन पाँच से बनने वाली तीन अंकों की सभी संख्याएं लिखिए जबकि अंकों की पुनरावृत्ति ना हो। तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न है, प्रश्न पाँच का उत्तर देखते हैं हम। तो कौन कौन से अंक हैं, जीरो तीन पाँच, जीरो तीन पाँच से, तो जैसे तीन सौ पाँच हो गया। अब इनसे क्या करना है, एक बात ध्यान रखना है कि ये जीरो आगे ना आ जाए, क्योंकि आगे रखा जाएगा जीरो तो उसका कोई महत्व नहीं रहता है। जैसे जीरो पैंतीस लिखा तो ये तो पैंतीस हो गया, जीरो का कोई महत्व नहीं रहा, तो ये संख्या नहीं चलेगी। तीन सौ पाँच, पाँच सौ तीन, तीन सौ पचास और पाँच सौ तीस, बस ये हो गया। इसके बाद अगला प्रश्न है छठवां, छः सात जीरो पाँच से चार अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याएं लिखिए। तो ये अंक है, इन्हीं अंकों से सबसे बड़ी बनानी है और इन्हीं से सबसे छोटी बनानी है। तो प्रश्न नंबर छः, तो सबसे पहला हम बनाएंगे छः सात जीरो पाँच से बनने वाली सबसे बड़ी सबसे बड़ी संख्या। तो इसमें देखिए सबसे बड़ा अंक सबसे आगे रखेंगे, जैसे सात छः पाँच जीरो, ये हो गया। और इसी से बनानी है सबसे छोटी, तो हम लिखेंगे छः सात जीरो पाँच से बनने वाली सबसे छोटी संख्या। अब इसमें भी इसी बात का ध्यान रखेंगे कि ये जो जीरो है ये सबसे आगे नहीं आना चाहिए। इसमें ये जो जीरो है ये सबसे आगे नहीं आना चाहिए। पहले हम छोटा अंक लिखेंगे जैसे पाँच, इसके बाद जीरो रख देंगे, पाँच जीरो छः सात, तो ये हो गया। इसके बाद सातवां प्रश्न है, पाँच अंकों की सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या लिखिए। तो पाँच अंकों की लिखना है, तो पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखेंगे। पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या, अब यहाँ से बराबर, तो पाँच अंकों की सबसे बड़ी पूछी गई है तो पाँच बार नौ लिख देंगे। अगर छः अंकों की पूछी जाती तो छः बार नौ लिख देते। इसके बाद है पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या। पाँच अंकों की सबसे छोटी क्या लिखेंगे, एक लिख करके चार जीरो रख देंगे, क्योंकि एक दो तीन चार पाँच, ये पाँच अंक हो गए। तो प्रश्न यही था, पाँच अंकों की सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या लिखिए। तो ये हो गई पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या पाँच बार नौ, पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या एक लिख करके चार जीरो। इसके बाद अगला प्रश्न है, पाँच हज़ार दो सौ इकतीस में प्रत्येक अंक का स्थानीय मान ज्ञात कीजिए। पाँच हज़ार दो सौ इकतीस। आठवां प्रश्न, संख्या पाँच हज़ार दो सौ इकतीस, एक बार कंफर्म कर लेते हैं, पाँच हज़ार दो सौ इकतीस है। प्रत्येक अंक का स्थानीय मान ज्ञात करना है, तो स्थानीय मान कैसे निकालेंगे? एक का एक निकलेगा, तीन का तीन के बाद एक अंक है तो एक जीरो, दो का दो के बाद दो अंक है दो जीरो रख देंगे, पाँच, पाँच के बाद तीन अंक हैं तीन जीरो रख देंगे। ये हो गया आंसर। अगला प्रश्न है छः सौ छत्तीस में दोनों छः के स्थानीय मान ज्ञात कीजिए। छः सौ छत्तीस में दोनों छः के, मतलब इस छः का और इस छः का स्थानीय मान निकालना है। तो क्या है, छः सौ छत्तीस में दोनों छः की, इस छः का स्थानीय मान छः और इस छः का स्थानीय मान निकलेगा छः, छः के बाद कितने अंक हैं, एक दो, सो दो जीरो रख देंगे। ये हो गया आंसर। दसवां है, दसवां प्रश्न है तीन हज़ार तीन सौ चौंतीस में तीन के विभिन्न स्थानीय मानों का योगफल ज्ञात कीजिए। तो इसमें क्या करना है, इस इनके जितने भी तीन तीन लिखे हुए हैं सभी के स्थानीय मान निकालना है और उनको जोड़ना है। तीन हज़ार तीन सौ चौंतीस, दसवां प्रश्न, तीन हज़ार तीन सौ चौंतीस, प्रत्येक तीन के स्थानीय मानों का योगफल। इस तीन, तीन का आएगा तीन और तीन के बाद एक अंक है जीरो, इस तीन का तीन सौ और इसका तीन हज़ार, तीन के बाद तीन अंक है तीन जीरो। और इनका, इनका योगफल भी ज्ञात करना है। योगफल, तो योगफल कैसे ज्ञात करेंगे, सबसे बड़ी संख्या सबसे ऊपर लिखेंगे तीन सौ, तीन हज़ार, उसके बाद तीन सौ, फिर है तीस, जीरो तीन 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 हो गया। इसके बाद है अगला प्रश्न, ये है बाईस हज़ार दो सौ बाईस में प्रत्येक दो का स्थानीय मान ज्ञात कीजिए और उनका योगफल ज्ञात कीजिए। बाईस हज़ार दो सौ बाईस, ग्यारहवां प्रश्न, बाईस हज़ार दो सौ बाईस। में प्रत्येक दो का स्थानीय मान निकालना है और उन, उनका योगफल ज्ञात करना है। इस दो का मान निकलेगा दो, इसका दो के बाद एक अंक है तो बीस, दो के बाद दो अंक हैं दो सौ, दो के बाद तीन अंक हैं दो हज़ार, और यहाँ पर निकलेगा बीस हज़ार। और इनका साथ ही साथ योगफल भी ज्ञात करना है। सबसे बड़ी संख्या सबसे ऊपर लिखी जाती है, उसके बाद ये दो हज़ार लिखा जाएगा, दो सौ, इसके बाद बीस और दो, सभी को जोड़ देंगे, ये निकल आएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है बारहवा, बारहवा प्रश्न है पाँच सौ पैंतालीस में प्रयुक्त प्रथम पाँच तथा द्वितीय पाँच के स्थानीय मानों का अंतर। पाँच सौ पैंतालीस में प्रथम पाँच ये पाँच है और दूसरा ये है पाँच, इसके स्थानीय मान निकालना है और उनका अंतर ज्ञात करना है, यानी कि उन्हें घटा देना है। तो बारहवा प्रश्न है पाँच सौ पैंतालीस, प्रथम पाँच का स्थानीय मान पाँच और इस पाँच का निकलेगा पाँच के बाद दो अंक हैं पाँच सौ, और उनका क्या करना है, अंतर ज्ञात करना है। अंतर, तो अंतर के लिए क्या करेंगे, घटा देंगे। ये जो सबसे बड़ी संख्या है ऊपर लिखते हैं, ये निकले लिखेंगे पीछे, नीचे लिखेंगे और पीछे वाले अंक के इधर नहीं लिखते, इसको आगे घटा देंगे तो ये हो जाएगा पाँच नौ चार, नौ सौ पंचानवे, ये हो गया आंसर। तो इस तरीके से एक ए कंप्लीट होती है। एक भी आपको एक्सरसाइज मिल जाएगी आगे इसी चैनल पर। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।